pakistan को बार बार क्यों सता रहा है हमले का डर? pakistan पर एफ ए टी एफ का फाइनल फैसला क्या है? PoK में कैसे फेल हुए इमरान और बाजवा? pakistan की साजिश से जुड़ी हुई बड़ी खबरों के लिए देखिए टॉप नाइन ना'पाक साजिश।
LoC पर साजिश के लिए pakistan और सक्रिय हो गया है। चीन के साथ मिलकर pakistan हमले की साजिश रच रहा है। LoC पर पाकिस्तानी फाइटर प्लेन लगातार उड़ान भर रहे हैं। पाकिस्तानी जे एफ सेवनटीन ने कई बार उड़ान भरी।
भारत के हमले के डर से pakistan में जबरदस्त खौफ है। pakistan के आसमान में रात भर फाइटर जेट पेट्रोलिंग करते दिखाई दिए। pakistan को भारत की तरफ से सर्जिकल स्ट्राइक का डर सता रहा है। LAC से LoC तक भारत की आक्रामकता से Imran Khan खौफ में है। pakistan में राफेल का खौफ पसरा है। घबराए एयरफोर्स चीफ अनवर खान का कहना है कि भारत किसी भी वक्त राफेल से धावा बोल सकता है। उन्होंने कहा है कि चौबीस महीने के अंदर हिंदुस्तान की जंगी जेट पांच किलोमीटर के दायरे में आकर हमला करेंगे। pakistan LoC पर कुछ बड़ा करने वाला है। पाकिस्तानी आर्मी ने PoK में लेटर लिखकर अस्पतालों के बेड बुक कराए हैं। LoC पर चीन pakistan की सेना एक साथ देखी गई। माना जा रहा है कि चीन pakistan मिलकर भारत के खिलाफ युद्ध की साजिश रच रहे हैं। PoK ने pakistan के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया है। PoK pakistan के हाथ से निकल गया है। PoK की पुलिस ने इमरान सरकार का आदेश मानने से इनकार कर दिया है। मजबूरी में इमरान और बाजवा ने पंजाब से पुलिस बुलाई है। PoK में विद्रोह को दबाने में फौज और I S I भी फेल हुई है। ब्रिटेन में PoK को pakistan से आजाद कराने की जोरदार आवाज उठी। यू के में पाकिस्तानी हाई कमीशन के बाहर प्रदर्शन किया गया। प्रदर्शनकारियों ने pakistan को विश्व बिरादरी के सामने एक्सपोज किया और PoK को pakistan से अलग करने की मांग की। pakistan को एफ ए टी एफ ने जबरदस्त फटकार लगाई है। बार बार वार्निंग के बावजूद pakistan में आतंकियों की फंडिंग जारी है और वो आतंक पर अंकुश लगाने में कोताही बरत रहा है। ऐसे में एफ ए टी एफ के निर्देशों का पालन नहीं करने पर अब pakistan का ब्लैकलिस्ट होना तय है।
LoC पर पाकिस्तानी सेना को सीजफायर तोड़ना बहुत महंगा पड़ा है। भारतीय सेना की जवाबी कार्रवाई में कई पाकिस्तानी पोस्ट तबाह हो गए। राजौरी के सुंदरबनी सेक्टर में भारत की फौज ने pakistan के बंकरों को धुआं धुआं कर दिया। आज श्रीनगर के रामबाग इलाके में सुरक्षा बलों ने दो आतंकियों को ढेर कर दिया। मारे गए आतंकियों में से एक पाकिस्तानी और दूसरा लश्कर का कमांडर सैफुल्लाह है। इन दोनों आतंकियों ने बीते दिनों सुरक्षा बलों पर हुए कई हमलों को अंजाम दिया था।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात दस बजे tv nine Bharatvarsh पर।